सऊदी अरब में एक राजकुमारी उनकी बेटी को रिहा कर दिया गया है। पिछले दो तीन दिन से ये खबर आपने कई बार देखी होगी। तीन साल से राजकुमारी बसमा बिन सऊद और उनकी बेटी सुहेद को बिना किसी आरोप के जेल में रखा हुआ था। लेकिन क्या ये खबर बस इतनी सी है कि राजकुमारी बासमा बिन सऊद को रिहा कर दिया गया है? शायद नहीं। ये विश्लेषण पीछे भी जाएगा और आपको आगे भी ले जाएगा, क्योंकि साल 2017 का नवंबर, इसके पहले सप्ताह में 24 घंटे के अंदर अरब के शाही परिवार के दो राजकुमारों की मौत के साथ 11 राजकुमारों को हिरासत में ले लिया गया था। इसके बाद जब राजकुमारी बसमा बिन सऊद ने इनके खिलाफ आवाज़ उठाई तो साल 2019 में उसे भी जेल में डाल दिया गया था। नमस्कार, Rang De Basanti देखना शुरू कर चुके हैं आप। मैं हूं राजीव चौधरी। आपने मुगलों के इतिहास में पढ़ा होगा कि मुगल शासक सत्ता के लिए अपने बाप, भाई, भतीजे, बेटे को मौत के घाट उतार देते थे। अकेले औरंगजेब ने ही सत्ता के लिए अपने पिता को जेल में डलवा दिया, अपने सगे भाई की हत्या कर दी और हिंदुस्तान के तख्त पर अपने सगे संबंधियों के खून को बहाकर बैठ गया था। उसने अपने वृद्ध पिता शाहजहां को भी उनके जीवन के आखिरी साढ़े सात सालों तक आगरे के किले में कैदी बनाकर रखा था। अब बसमा का गिरफ्तार होकर रिहा होना या यूएई में राजकुमारी लतीफ़ा को जेल में ठूस देना, ये सब किस्से ऐसे लगते हैं जैसे मिडिल ईस्ट भारत की सोलहवीं सदी से अभी भी गुजर रहा हो। बस आज वहाँ साधन बदले हैं, संसाधन बदले हैं, लेकिन सत्ता पाने की ललक और योजना का ढर्रा पुराना ही दिखाई दे रहा है। या ये कहो, मिडिल ईस्ट में आज भी सैकड़ों औरंगजेब खुले घूम रहे हैं। अब ऐसे में लोगों के अंदर जिज्ञासा ये होगी कि सऊदी अरब के शाही परिवार में अगर दो राजकुमारों की हत्या हुई और ग्यारह को जेल में डाला गया, इसके बाद भी दुनिया में कोई शोर शराबा क्यों नहीं मचा? तो उसका कारण समझ लीजिए। बात सत्रहवीं सदी की है। उस समय इस्लामिक साम्राज्य टुकड़ों में बंट चुका था। घर घर मुल्ला पैदा हो चुके थे। जो भी आसमानी किताब का हवाला देकर कुछ भी बक देता उसे ही आयत मान लिया जाता। इसी समय अरब में एक मुल्ला थे, नाम था शेख मोहम्मद इब्न अल वहाब। इसने भी कुछ ऐसी कारस्तानी करने की सोची। सिर्फ सोची ही नहीं बल्कि अरबी रेगिस्तान में ये प्रचार आरंभ कर दिया कि इस्लाम भटक गया, उसे सही राह दिखाना जरूरी है। मसलन इस्लाम ही भटक जाता है, उसे ही राह दिखानी पड़ती है। ठीक ऐसे जैसे लादेन को लगा था कि इस्लाम भटक गया, बगदादी को लगा, मुल्ला उमर को लगा, या 500-700 आतंकी संगठन के मुल्लाओं को लगने लगता है। तो उस दौरान भी इब्न उल वहाब को यही लगा और उसने प्रचार आरंभ कर दिया। जब मुल्लाओं को इस बात का पता चला तो वे आग बबूला हो गए। उन्हें लगा ये आदमी उनकी जमी जमाई रोजी रोटी खराब करेगा, उनका धंधा चौपट कर देगा। फिर क्या था, फतवा जारी कर दिया गया, इसकी गर्दन उतारो, ये तौहीन इस्लाम कर रहा है।
जैसे अल वहाब को इसका पता चला, वो तुरंत वहां से भगोड़ा हो गया। दूसरे शहर पहुंचा, वहां मोहम्मद बिन सऊद नाम का कोई मुल्ला था, उसका शासन चल रहा था। उससे शरण मांगी, जैसे तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने अफगानिस्तान में अफगान तालिबान से शरण मांग रखी है। खैर शरण मिली भी और दोनों ने मिलकर एक सऊदी राज्य की स्थापना की और अरब प्रायद्वीप के बड़े हिस्से पर कब्जा कर लिया। अब कहानी में मोड़ आया और ये मोड़ था तुर्की, जिसे उस कालखंड में ओटोमन साम्राज्य कहा जाता था। इसी ओटोमन साम्राज्य को लगा कि ये मुल्ला तो आगे ही बढ़ते जा रहे हैं, इन्हें रोकना होगा। बस फिर क्या था, उसने अपनी मजहबी मुल्लाओं की सेना भेजी और सऊदी राज्य का गुड़ गोबर कर दिया। सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि इस्तांबुल के जिस हागिया सोफिया मस्जिद को राष्ट्रपति आर्दोआन ने फिर से मस्जिद बनाया है, ठीक उसी के सामने सऊदी अरब के किंग अब्दुल्ला बिन सऊद का सर कलम किया गया। अब आपको लग रहा होगा कहानी ख़त्म हो गई, चलो कोई दूसरा चैनल देखे। नहीं, अभी रुकिए, क्योंकि इसके बाद कोई पाँच छः साल बाद एक और मुल्ला अब्दुल्ला अल सऊद को मजहबी कीड़ा काटने लगा। वो लोगों को बताने लगा कि ये इस्लाम नहीं है, आप लोग मेरा साथ दो, मैं भटके हुए इस्लाम को वापस लेकर आऊँगा, मैं आपको इनसे बेहतरीन वाला इस्लाम दूंगा। लोगों को भी लगा हो सकता है इसके पास कोई ख़ास प्रोडक्ट हो, तो लोग उसके साथ जुट गए। कुछ समय के भीतर सभी हारे हुए इलाकों को अपने नियंत्रण में ले लिया, जैसे दोबारा तालिबान ने अफगानिस्तान में ले लिया। ओटोमन साम्राज्य को भी वहां से निकलना पड़ा, ठीक ऐसे ही जैसे अमेरिका को इराक और अफगानिस्तान से निकलना पड़ा। अब कुछ सालों तक तो थोड़ा ठीक ठाक चलता रहा, लेकिन फिर से ओटोमन साम्राज्य को भी कीड़ा काटने लगा। वो तलवार लेकर फिर झपटे और नतीजा एक बार फिर से मार काट का दौर चलने लगा। मार काट का दौर ही नहीं चला, बल्कि देखते ही देखते इन्होंने हथियार फिर डाल दिए। कई मुल्ला अपने परिवार के साथ कुवैत भाग गए, लेकिन इनमें एक पंद्रह साल का लड़का अब्दुल अजीज वो इस अपमान को स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं था। उसे अपना साम्राज्य किसी भी कीमत पर हासिल करना था। कुछ समय कुवैत में गुजारने के बाद अब्दुल अजीज ने मुल्ला इकट्ठा किए और फिर से Riyadh पर हमला करके उसे जीत लिया। अब Riyadh बन गया मजहबी मुल्लाओं का गढ़ कहो या मुख्यालय, और साल 1925 तक मक्का और मदीना पर भी उनका कब्जा हो गया। इसके बाद अब्दुल अजीज ने आपस में लड़ रहे कबीलों को एक किया और फिर 23 सितंबर 1932 को शाही आदेश के तहत किंगडम ऑफ सऊदी अरब की स्थापना की गई। अरबी इसकी राष्ट्रभाषा बनी और सऊदी अरब में शरिया कानून लागू कर दिया, जैसे आज तालिबान ने अफगानिस्तान में किया है। यानी साल 1932 में एक देश बना सऊदी अरब और इसे चलाने वाली फैमिली को कहा गया हाउस ऑफ सऊद, इसे नाम दिया गया। आज इस शाही परिवार में पंद्रह हजार से अधिक सदस्य बताए जाते हैं। इन सदस्यों का ताल्लुक पहले सऊदी स्टेट के संस्थापक मोहम्मद बिन सऊद से है। सऊदी की सत्ता और संसाधनों पर इसी परिवार का नियंत्रण है। सारे बिजनेस, सारे संसाधन, तेल के कुएं हो या मजहबी ताकतें, सब इसी परिवार के कब्जे में है। यही वजह है कि इसे दुनिया का सबसे अमीर शाही परिवार में गिना जाता है।
अब सोचिए इतना बड़ा परिवार कैसे चैन से रहता होगा। हर कोई सोचता होगा मैं राजा बन जाऊं, दूसरा सोचता है मैं क्यों नहीं, क्योंकि सऊदी अरब में सबसे बड़ा जो पद है वो तो राजा का है। उसके बाद क्राउन प्रिंस का नंबर आता है। क्राउन प्रिंस ही सऊदी अरब में अगले राजा बनते हैं, जैसे राजा के बाद युवराज होते हैं। इसी वजह से क्राउन प्रिंस का पद हमेशा साजिशों का केंद्र रहा। मतलब जो क्राउन प्रिंस बने उसी को ठोक दो। इसी चरण में किंग अब्दुल अजीज ने अपने बेटे सऊद बिन अब्दुल अजीज को क्राउन प्रिंस बनाया था, पर दूसरे बेटे फैसल को यह नागवार गुजरा और दोनों में तकरार बढ़ चली। भले ही कहा जाता हो कि सऊद ने उन्नीस सौ तिरपन से उन्नीस सौ चौंसठ तक शासन किया, लेकिन वो कभी चैन से कुर्सी पर नहीं बैठ पाया। आखिरकार फैसल ने उसे इस्तीफा देने के लिए मजबूर कर दिया। इसके बाद भी क्राउन प्रिंस की कुर्सी को लेकर झगड़े चलते रहे। साल 2015 में सलमान बिन अब्दुल अजीज सऊदी अरब के राजा बने। उन्होंने किंग अब्दुल अजीज के अंतिम बेटे मुकरीन को क्राउन प्रिंस बना दिया। मुकरीन क्राउन प्रिंस के पद पर तीन महीने ही टिक पाए। अचानक उनकी जगह मोहम्मद बिन नायफ आ बैठा। मगर मोहम्मद बिन नायफ खुद को गद्दी पर सेट करता, इसी परिवार में अंदर ही अंदर कोई और भी था जो उसे पटकने के लिए दिन रात लगा था, और वो था किंग सलमान का बेटा Mohammad Bin Salman. यानी इस दौरान किंग सलमान बस दिखावे के सुल्तान थे, असली सत्ता Mohammad Bin Salman के पास थी। क्योंकि 2015 में Mohammad Bin Salman रक्षा मंत्री बना, फिर तीन महीने के अंदर ही डिप्टी क्राउन प्रिंस बन गया। और देखते ही देखते जून 2017 में Mohammad Bin Salman, जिसे एमबीएस कहा जाता है, इसने क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन नायफ का तख्ता पलट करके रस्सी से उसे उल्टा लटका दिया। ये न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट है कि उसके बाद वो कभी बिना सहारे के नहीं चल पाया। बाद में उसे गिरफ्तार करके जेल भेज दिया गया। यानी सलमान ने अपना रास्ता साफ कर लिया। लेकिन किसी कारण सलमान के दो विरोधी राजकुमार सऊदी अरब से भागने में कामयाब हो चले। बस फिर क्या था, दोनों का विदेशों में कत्ल हुआ। बाकी जो 10-11 आंख दिखा रहे थे उन्हें भी जेल में ठूस दिया गया। इसी ठूसम ठूस के अभियान में रास्ते में आई राजकुमारी बसमा बिन सऊद। ये जो बसमा अब आज़ाद हुई है, इसकी भी एक कहानी है, या कहो पूरी कहानी इसकी है। बाकी तो माजरा ये बताने के लिए था कि अरब के मजहबी परिवार कितनी शांति से रहते हैं। दरअसल इसे सऊदी परिवार की सबसे पढ़ी लिखी महिला माना जाता है। पहले बेरूत में पढ़ी, फिर वहाँ से लंदन गई, राजनीति और समाजशास्त्र का अध्ययन किया तो इसे लगा अरब में भी लोकतांत्रिक देशों की तरह लोकतंत्र होना चाहिए। ये सातवीं सदी की गद्दी के लिए मारकाट अब बंद हो जानी चाहिए। महिलाओं को बुनियादी अधिकारों की मांग करने लगी और सऊदी अरब के शरिया कानून का भी विरोध करने लगी। ये अंदर बाहर ऐसे इंटरव्यू देकर खूब सुर्खियां बटोर रही थी, वाही वाह बटोर रही थी, दुनिया के अखबारों में इसके इंटरव्यू छपते। लेकिन एक दिन एक गलती कर बैठी, और वो गलती ये थी कि साल 2018 में बसमा ने एक इंटरव्यू में Mohammad Bin Salman की आलोचना कर दी और इस इंटरव्यू में उसने कह दिया कि जो कोई Mohammad Bin Salman का साथ नहीं देता उसे दरकिनार कर दिया जाता है। इस इंटरव्यू के कुछ महीने बाद सऊदी एजेंट्स जेद्दा में उसके घर आए। उन्होंने बसमा और उनकी बेटी को अरेस्ट कर लिया। दोनों को तब तक Riyadh के पास बनी एक जेल में पटक दिया।
इस दौरान उनके ऊपर न तो कोई आरोप लगा और न ही कोई मुकदमा चलाया, लेकिन जेल में रखा गया। ये रोती बिलखती रही। अब जाकर उन्हें और उनकी बेटी को रिहाई मिली, वो भी बीमारी के इलाज के लिए। बाकी ये सवाल कि वो क्यों गिरफ्तार हुई थी, शाही परिवार के उन लोगों के भी हैं जो Mohammad Bin Salman से सत्ता की जंग में तो जेल में सड़ रहे हैं या अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं। ठीक मुगल शासन की तर्ज पर सब कुछ हो रहा है। हाँ, इस सब में जो खास बात है वो ये है कि आखिर इतना बड़ा परिवार एक Mohammad Bin Salman से क्यों नहीं निपट पा रहा है या उसका कुछ क्यों नहीं बिगाड़ रहा है। तो इसका जवाब दिया था साल 2018 में अमेरिका के तत्कालीन राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने। ट्रंप ने कहा था, सऊदी अरब के राजा अमेरिकी सैन्य समर्थन के बिना दो सप्ताह तक जिंदा नहीं रह सकते। ये बात सच भी है, क्योंकि सऊदी अरब अमीर होने के बावजूद अपनी सुरक्षा के लिए अमेरिका पर पूरी तरह निर्भर है। यहाँ तक कि सऊदी के रॉयल पैलेस की सुरक्षा में भी विदेशी सैनिक तैनात है। अगर ये यहाँ से भी जरा मरा हटे तो ये शाही परिवार चौराहे पर लटका मिलेगा और उस दिन न जाने कितनी बसमा बुरके और जेलों से आज़ाद घूम रही होगी।